नमस्कार दोस्तो, मेरे चैनल NKJ Creations पर आपका स्वागत है जीवन को स्वस्थ बनाने के लिए दादी नानी की बताई होई उस जरूरी बाते बच्चों को सोती समय एक छोटा चम्मच सहत चटा दे ऐसा नियमित करने से कुछी दिनों में बच्चों की नीद में पिसाप करने की यादत चले जाते है अगर पेट में गैस जादा बनती है तो मेथी दाने का इस्तेमाल करें अगर आपको चक्कर आने लगे तो एक छोटी इलाइची को गरम पानी के साथ सेवन करें 4. सरी में खुन की कमी हो तो आधा कप गाजर के जूस में निम्बू का रस मिला कर पिये 5. जिनको मुँ से बद्बू आने की समस्या है उन्हें सौंफ को रोज दीन में तीन से चार बार चबा चबा कर खाना चाहिए 6. सेव को छिल कर बारिक कट लें और उसमें थोड़ा सा नमक मिला कर सुबा खाली पेट खाएं इससे सीधर दूर हो जाएगा 7. सुबा खाली पेट एलेवेरा जूस पीना बहुत ही फैदेमंद होता है क्योंकि एलेवेरा का रस पीने से पेट और आतों की जलन को कम करने में मदद मिलती है 8. दूद और सौंट का सेवन करने से पेट हमीशा साफ रहता है 9. सौंफ यादास को भी तेज करती है बादाव, सौंफ और मिस्री को समान मात्रा में पीछ ले और रूज रात को और दोपहर में खाना खाने के बाद इसका सेवन करें इससे यादास बहुत तेज हो जाती है 10. काजू का सेवन करने से हमारी वर्डी को भरपूर एनरजी मिलती है हर रोज अगर आप 3-4 काजू का सेवन करेंगे तो ऐसे आपका सरी पूरा दिन उज्या से भरपूर रहेगा 11. जिन लोगों को भूलने की बिमारी हो वह रोज सुबह और साम अंगूर के रस को 2-3 चमच पिया करें इससे भूलने की बिमारी दूर हो जाती है 12. अगर फटी एडियों से परिसान है तो आप पीपल के पत्तों का रस लगाए इससे फैरो की फटी एडिया ठीक हो जाते हैं और पीपल के पत्तों का गरम लेप लगाने से भी सरी के घाव को दूर किया जा सकता है 13. खसकस के बीजू को पीस कर पानी के साथ लेने से बोडी का टेंपरेचर कम हो जाता है और घर्मियों में बोडी को कुल रखने के लिए या बेश्ट मेडिसीन है 14. आउनी के रस का सूखा चुन गोण के साथ मिला कर लेने से पिसाफ खुल कर आती है 15. पका हुआ अमरूत खाने से सरीर में हीमोग्लोमिन की कमी नहीं होती है और जब सरीर में हीमोग्लोमिन की कमी नहीं होगी तो आपकी सरीर में बलड आवस्यक मात्रा में बनेगा 16. कच्चा प्याज खाने से गर्मिय में लू नहीं लगती है और अगर किसी को लू लग गई हो तो प्याज का रस पीने से या उसे तलवे पर मलने से रहत मिलती है 17. सौंफ आखों के लिए बहुत अच्छी होती है एक चमच सौंफ दो बदा और स्वादानुसर मिस्री को साथ में पीस कर पाउडर बना ले और रोजाना रात को सोने से पहले एक चमच इस पाउडर को दूद के साथ सेवन करने से आखों की रोग ठीक हो जाते हैं तथा आख पर चोट लग जाने की वजह से सरी से लगतार खून निकल रहा है तो बहते वे खून को रोकने के लिए फिटकीरी के परयूग कर सकते हैं फिटकीरी को पानी में डूबोकर खून निकलने वाली जगह पर रगणने से खून का निकलना बंद हो जाता है नमबर 19, रोज सुबह खाली पेट दो आउले खाने से आखों की रोशनी बढ़ जाती है आपको बता दें कि आईरवेद में आउले को आखों की लिए सबसे बड़ी और सधी बताया गया है आउले का लगतार सेवन करने से आखों की चमक बढ़ जाती है और जिन लोगों की अंद्रूनी कम जोडी है उनके लिए बहुत हाद्यमंद होती है इसके लिए एक गलास गरम दूध में एक चमस सौंफ और मिस्री का पावडर डाल कर रोजाना साथ दिन तर रात को सोने से पहले पीने से सारी रिक कम जोडी दूर हो जाती है नमबर 21 यदि सरी के किसी हिस्से में गैस के कारण दर्ध हो रहा है तो एक गलास गरम पानी पीने से गैस बाहर हो जाती है अगर किसी को ज़्यादा डकार आती है तो उसके पेट में एंठन की समस्या हो सकती है अगर आपको दिन भर डकार आते रहते हैं तो इसे नजर अंदाज ना करें डॉक्टर से चेकब जरू कराए खाना खाने के बाद डकार आना एक समान्य सारीर क्रिया है बच्चों से लेकर बुढ़ुत तक सभी को खाना खाने के बाद डकार आती है लेकिन किसी को दिन भर या लगतार डकारे आ रही है तो यह एक गंभीर बिमारी के संकेत हो सकते हैं नमबर तेज दलिया एक ऐसा नास्ता है जिसे डॉक्टर भी रोज खाने की सलाह देते हैं दलिया खाने से जालतर पोसक तत्तो आपके सरीर में पहुंच जाते हैं और इससे आपकी हड़ियां और मांस्पेसियां दोनों मजबूत रहती हैं नमबर चौबिस रात के समय यदि पिसाब करने के लिए उठें तो उठने से पहले एक मिनट तक बीश्तर पर यह बैठें और अपनी हाथ और पैरों की उंगलियों की हरकत करें उसके वादवाश्रों के लिए जाये इससे हमारा ब्लड हमारे ब्रेल और हाट तक आसानी से पहुच जाता है इन बत्तों पर भी ध्यान दे रात में अवर्श्यक्ता से अधिक कभी भी ना खाएं रात के समय अपने अहार में डाल हरी पत्तेदार सबजीयां रोटी आदी का सेवन करें क्योंकि ए आसानी से पच जाते हैं ठंडा दूद ना पिए जब दूद हलका गरम हो तभी उसे पी लेना चाहिए नमक का मात्रा कम खाएं क्योंकि अधिक मात्रा में इसका सेवन करने से सरीर में पानी की मात्रा को कम करता है 26. अधिक कार्ब या चीनी वाले खादे पदार्थ भी ना खाएं कई लोगों की आदत होती है कि वे रात में सोने से पहले मीठी चीजों जैसे की चोकले, केक, कुकी जादी का सेवन जरूर करते हैं अगर आप भी ऐसा करते हैं तो सतर्क हो जाएं क्योंकि इससे सरीर में बलड सुगर का अस्तर बढ़ सकता है इसके अलावा रात में कार्बो हाइडरेट से भरपूर, खादे पतार्थों के भी सेवन से बचे तुलसी और अद्रक का रस पांस से साथ बुंद सहद में मिला कर चटाने से बच्चों का कफ, सर्दी और जुकाम ठीक हो जाता है अद्रक और नीम्बू का रस रोजाना मिला कर पीने से मुटापा घटता है नमबर 29, नीम और बेर के पत्तों को पानी में उबालकर उस पानी से सेवने से बाल गिरने बंद हो जाते हैं नमबर 30, खड़े होकर पानी पीने से जोड कम जोड होते हैं और घुटनों में हमेशा दर्द बना रहता है 31. हरी मीश खाने से सांस से संबंदित बीमारी नहीं होती है 32. सुवा खाली पेट अजवाइं का पानी पीने से पेट की सारी गंदगी साफ हो जाती है 33. भूनेगु में चने खाने से सरी में पूरिया देन ताकत में निरहती है और यह दिमाग और आखों के लिए भी बहुत फ्यादेमंद होता है 34. किनी कार्णों से अगर बार-बार उल्टी हो रही है तो सेब के जूस में मिस्टी तथा सिंधा नमक मिलाकर सेवन करे इससे तुरंथ ही आराम मिलेगा 35. नासपाती का सेवन करने से फेफडे तथा पाचन तंत्र से संबंदित रोगों में बहुत लाव होता है नासपाती के मौसम में प्रती दिन इसका सेवन अवस्य करना चाहिए तो दोस्तों आपको यह जनकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरू बताएं और अगर आपको यह जनकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सेर जरू करें और इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलें धन्यवाद दोस्तों